नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं कि जो CrPC उसका जो Section 144 ये क्या है, इसके बारे में जानने को मिलेगा। साथ ही साथ Section 144 और कर्फ्यू के बीच में क्या डिफरेंस होता है, इन तमाम बातों को इस वीडियो के अंदर हम कवर करने वाले हैं। बहुत इंटरेस्टिंग, बहुत नॉलेजेबल एक वीडियो होने वाली है। ओके, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले पीडीएफ के लिए हमेशा की तरह आपको बता देता हूं कि टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो जाकर आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं इस वीडियो की पीडीएफ। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अभी क्या हुआ है कि उत्तराखंड के हरिद्वार जिला जो हरिद्वार जिला जो प्रशासन है वहां पर रुड़की शहर के पास यहां पर CrPC section, अ, CrPC 1973 की जो Section 144 के तहत prohibitory ऑर्डर जो है वो जारी किए गए हैं, यानी वहां पर आवाजाही के ऊपर मतलब प्रतिबंध लगाया गया है। एक्चुअल में क्या था कि यहाँ पर एक हिंदू रिलीजियस गैदरिंग होने वाली थी, उसको रोकने के लिए Section 144 का यूज किया गया है। खैर, हम नहीं जाएंगे यहाँ पर पॉलिटिकल या फिर रिलीजियस पर्सपेक्टिव की तरफ, हम ध्यान रखेंगे यहाँ पर Section 144 क्या है, क्योंकि एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से Section 144 पूछा जा सकता है। क्लियर? अब आगे चलते हैं। देखिए Section 144 ये क्या है, इसके बारे में ये कानून भारत के किसी भी राज्य या फिर केंद्र शासित प्रदेश यानी यूनियन टेरिटरी, वहां पर जो मैजिस्ट्रेट हैं और उनके पास जितना भी क्षेत्र दिया गया है, तो एक निर्दिष्ट क्षेत्र में चार या अधिक लोगों के इकट्ठा होने पर रोक लगाने का एक आदेश पारित करने का अधिकार देता है। यानी मैजिस्ट्रेट है, मैजिस्ट्रेट के पास इतनी पावर आ जाती है, एक पर्टिकुलर एरिया में कहेंगे कि यहां पर चार लोगों का इकट्ठा होना मना है, तो अब वो मना ही होगा। उसके ऊपर अगर किसी ने इसकी अवहेलना की तो लगभग तीन साल की सजा का इसमें प्रावधान किया गया है। ये यूज वहां किया जाता है जहां पर एक ऐसी संभावना है कि आने वाले टाइम में यहाँ पर कुछ ना कुछ ऐसा घट सकता है कि लोगों को परेशानी हो सकती है, जो प्रॉपर्टी है उसको नुकसान पहुंच सकता है, तो उसको रोकने के लिए Section 144 का यूज किया जाता है। और ये जो, अ, ऑर्डर है वो किसी एक विशेष व्यक्ति या फिर एक आम, अ, जो आम जनता है उसके खिलाफ पारित किया जा सकता है। अब इसकी कुछ विशेषताओं के बारे में अगर बात करें तो देखिए, ये दिए गए क्षेत्राधिकार में किसी भी प्रकार के हथियार रखने या ले जाने पर प्रतिबंध लगाता है, और अगर इसकी अवहेलना या फिर इसको खिलाफ किसी को जाते हुए मिल जाएगा तो उसके खिलाफ जो है वो तीन साल की सजा का इसमें प्रावधान है। और इस धारा के अंतर्गत पारित आदेश के अनुसार जनता की आवाजाही नहीं होगी, मतलब कि, अ, कोई बाहर नहीं निकल सकता, आवाजाही नहीं कर सकता।
सभी जो शिक्षण स्थान है बंद रहेंगे। साथ ही इस आदेश के संचालन की अवधि के दौरान किसी भी प्रकार की कोई भी जनसभा या रैलियां वो नहीं कर सकते। और, और अगर ऐसा कोई जनसभा या रैलियां करता हुआ पाया भी जाता है और अगर उसको वहां पर दूर किया जाता है, मतलब कि उनको भगाया जाता है कि अपने अपने घर जाओ, अगर कोई भी इस तरीके के काम में कानून को रोकता है तो वो एक दंडनीय अपराध माना जाएगा। यह अधिकार, अ, मतलब कि यह अधिकार, यह अधिकारियों को क्षेत्र में इंटरनेट को बंद करने की भी पावर देता है। Section 144 का जो मेन ऑब्जेक्टिव होता है कि उस क्षेत्र में जहां पर यह लगाया गया वहां पर शांति और लॉ एंड ऑर्डर बनाए रखे, ताकि जहां पर दैनिक गतिविधियां हैं वो बाधित ना हो, लोग वहां पर परेशान ना हो, कहीं ऐसा हो कि लोग गैदर कर रहे हैं, कहीं हंगामा हो जाए, कहीं यहाँ पर एक कम्युनिटी या दो कम्युनिटी आपस में आकर, अ, कि मतलब झगड़ने लग रही हैं, कम्युनल वायलेंस हो रहा है, अ, तो ये पब्लिक पीस को बचाने के लिए Section 144 का यूज किया जाता है। अब ये कब तक लगाया जा, कितने टाइम तक लगाया जा सकता है? देखिए, इस, अ, सेक्शन के तहत कोई भी ऑर्डर जो है वो 2 महीने से अधिक की अवधि के लिए लागू नहीं हो सकता और राज्य सरकार उनके ये, अ, विवेक के ऊपर यानी उनकी समझ के ऊपर है कि इसकी वैधता को वो 2 और महीने के लिए बढ़ाया जा सकता है, अ, मैक्सिमम इसको 6 महीने तक लगाया जा सकता है और जहां पर यह लगेगा अब जरूरत नहीं है तो Section 144 को वापस लिया जा सकता है। अ, कर्फ्यू और Section 144 में क्या डिफरेंस आता है? देखिए, कर्फ्यू जो Section 144 है संबंधित क्षेत्र में 4 या अधिक लोगों को इकट्ठा होने पर रोक लगाती है, जबकि कर्फ्यू में क्या होता है कि दौरान लोगों को एक विशेष अवधि के लिए एक पर्टिकुलर टाइम दे दिया जाएगा, उस अवधि के लिए घर के अंदर ही रहने के आदेश दे दिए जाते हैं और कर्फ्यू के समय सरकार यातायात पर पूर्ण रूप से प्रतिबंध लगा देती है। कर्फ्यू काफी स्ट्रोंग, मतलब एक तरीके से मान सकते हैं कि Section 144 से काफी ज्यादा स्ट्रोंग है। और कर्फ्यू के दौरान बाजार, स्कूल, कॉलेज, कार्यालय, ऑफिसेज यानी ये सब बंद रहते हैं। और जबकि बात करें, अ, जो यहाँ पर आवश्यक यानी एसेंशियल, अ, वस्तुएं हैं उनको खोलने के अधिकार दे दिए जाते हैं, लेकिन वो एक पहली अनुमति दी जाएगी कि आज जो है, जैसे आपने कोरोना के टाइम में देखा होगा कि इतने से लेके तीन दो, मतलब कह देंगे कि 8 बजे से लेके 10 बजे तक दूध की जो दुकानें या फिर किराना जो स्टोर है वो खुले रहेंगे, फिर उसके बाद बंद कर दिए जाएंगे, ये पहले ही ऑर्डर पास कर दिए जाते हैं। अब Section 144 की आलोचना क्यों होती है, Criticized क्यों किया जाता है? अब यहां पर Criticized करने का इसका कारण ये है कि ये जो मैजिस्ट्रेट हैं, मैजिस्ट्रेट को पूर्ण रूप से पावर, एक एब्सोल्यूट पावर देते हैं कि वो अपनी पावर का कहीं गलत यूज कर लें तो, तो यहां पर मैजिस्ट्रेट के पास इतनी ज्यादा पावर आ जाती है, डर ये रहता है कि मैजिस्ट्रेट अपनी पावर का उल्लंघन कर सकते हैं या फिर मिसयूज कर सकते हैं। और यहाँ पर अधिकारों का उल्लंघन भी हो सकता है। जैसे हमारे सामने हमारे फंडामेंटल राइट है, अगर कहीं पर भी हमारे फंडामेंटल राइट का हलन, अ, हनन होता है तो हम एक रिट, रिट की सहायता से उच्च न्यायालय यानी सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट जा सकते हैं, वहां पे अपील कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पर कभी-कभी ये आशंकाएं भी लगाई जाती है कि अब जब तक हम हाई कोर्ट में जाते हैं हमारे अधिकारों का उल्लंघन हो चुका होता है।
अब बड़े क्षेत्रों पर प्रतिबंध लगाना सही नहीं है, ये बात बोली गई है। अब बात करें, देखिए इस तरीके के जो prohibitory ऑर्डर हैं उनको लागू करना एक बड़े क्षेत्र पर इसलिए सही नहीं है क्योंकि अलग-अलग जगहों पर अलग-अलग स्थिति होती है, तो उनको एक तरीके से ना निपटा जाए, उनको अलग-अलग ढंग से निपटने की आवश्यकता होती है, ये बात बोली गई है। अब इसके अलावा सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा है Section 144 को लेकर। यहाँ पर एक केस हुआ था जो आपको ध्यान रखना है, डॉक्टर राम मनोहर लोहिया, जो ये केस है 1967, इसमें सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि देखिए कोई भी डेमोक्रेसी तब तक सफल नहीं हो सकती जब तक कि पब्लिक ऑर्डर को डिस्टर्ब करने की अगर आजादी दे दी जाए एक पर्टिकुलर सिटीजन को, एक सेक्शन को अगर यहाँ पर आजादी दे दी जाए on the on the name of fundamental rights कि हमें तो अधिकार है इकट्ठा होने का और वो इकट्ठा होकर कुछ भी ऐसा उपद्रव कर रहे हैं, उनको अगर ये दे दिया जाए तो तब तक डेमोक्रेसी पनप नहीं सकती। ये सुप्रीम कोर्ट ने कहा था। ये चीजें बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ये राम मनोहर लोहिया जो केस हुआ था 1967 में, ये आपको ध्यान रखना है। फिर इसके अलावा मधु लिमये जो ये केस हुआ था, Madhu Limaye versus sub division magistrate 1970, इसमें जो भारत के उस वक्त चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया हुआ करते थे एम हिदायतुल्ला, उनकी अध्यक्षता में सेवन बेंच, सेवन जजेस की एक बेंच थी। उन्होंने कहा था Section 144 के तहत मैजिस्ट्रेट की जो शक्तियां हैं प्रशासन की एक सामान्य शक्ति नहीं है, केवल ये नहीं है कि वो एक पावर है, बल्कि एक जुडिशियल पावर है, उनको जुडिशियल रूप से, जुडिशियल मैनर से उनको यूज किया जाना चाहिए। और अगर वो ऐसी पावर का यूज कर रहे हैं तो उसकी जुडिशियल जांच भी की जा सकती है, कहीं उन्होंने अपनी पावर का गलत तो यूज नहीं कर लिया था जब Section 144 लागू था। तो यहां पर यह बात बोली गई थी। हालांकि न्यायालय ने कानून की संवैधानिकता को बरकरार रखते हुए यह फैसला सुनाया था कि आर्टिकल जो Section 144 है उसके माध्यम से जो, जो प्रतिबंध लगाए जाते हैं, आर्टिकल 90 का क्लोज 2, यानी जो हमारे फंडामेंटल राइट्स की बात करते हैं 19 के अंदर, यहाँ पर जिनके ऊपर एक रेस्ट्रिक्शंस लगाए जा सकती हैं। देखिए हमारे जो फंडामेंटल राइट्स हैं वो एब्सोल्यूट नहीं है। अगर आपको बोलने की आज़ादी है, आपको अपने विचार रखने की आज़ादी है, तो इसका मतलब ये नहीं है कि आप कुछ भी बोलने लग जाओगे, देश के खिलाफ वो उल्टे नारे मतलब कि गलत गलत नारे लगाने लग जाओगे, तो ये आज़ादी नहीं है। हर एक चीज के ऊपर एक रेस्ट्रिक्शंस आती हैं, तो उचित प्रतिबंध कहते हैं उसको, ठीक है। यहाँ पर रीजनेबल रेस्ट्रिक्शन लगाए जाते हैं, तो ये लगाए जा सकते हैं, उनके अंतर्गत आती हैं Section 144 की ये धा, जो धारा है CrPC की। न्यायालय के अनुसार यह सही है कि कानून का दुरुपयोग किया जा सकता है, लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि Section 144 को रद्द ही कर दिया जाए। इसका यूज किया जाता है लोगों को मतलब कि पीस बनाने के लिए, शांति स्थापित करने के लिए, लॉ एंड ऑर्डर को लागू करने के लिए। कोई भी ऐसी व्यवस्था या फिर कोई भी ऐसी दुर्घटना अचानक आ गई है उसको काबू करने के लिए Section 144 का यूज किया जाता है। तो यहां पर दुरुपयोग हो सकता है, ये सुप्रीम कोर्ट ने खुद माना है, लेकिन इसका मतलब यह भी नहीं हो सकता कि इस कानून को रद्द किया जा सके।
सर्वोच्च न्यायालय ने 2012 में रामलीला के मैदान में जो आंदोलनकारी जो सो रहे थे वहां पर इस Section 144 का यूज कर लिया गया था उनको मतलब भगाने के लिए। यहां पर तो वहां, अ, सुप्रीम कोर्ट ने उस वक्त इसकी बहुत कड़ी शब्दों में आलोचना की थी, Criticized किया था कि आप इस तरीके से पावर का यूज नहीं कर सकते हो। इसका यानी Section 144 का आप तभी यूज करिए जब गंभीर परिस्थिति हो, जब सार्वजनिक शांति बनाए रखने के लिए वहां पर इसको यूज किया जा सकता है। और यहां पर Section 144 को तब यूज करिए जब आपको लगे कि एक ऐसी इमरजेंसी सिचुएशन आ गई है जिसके कारण परिणाम बहुत ज्यादा खतरनाक हो सकते हैं, उसको रोकने के लिए आप Section 144 का यूज करिए। और सर्वोच्च न्यायालय ने यानी सुप्रीम कोर्ट ने कहा था इस तरह के जो प्रावधान है उसके तहत आप शांतिपूर्ण रूप से इकट्ठा जो लोग हो रहे हैं अपने फंडामेंटल राइट्स का वो यूज कर रहे हैं, आप उन फंडामेंटल राइट्स को रोक नहीं सकते हो Section 144 के तहत। हाँ, हम रोकेंगे, मतलब इन्होंने कहा है कि रोक सकते हैं, लेकिन एक रीजनेबल रेस्ट्रिक्शंस होनी चाहिए। ऐसा नहीं है कि अब वो रो रहे, वो आ रहे हैं, वो कुछ भी नहीं कर रहे, एक पीसफुल उनका गैदरिंग हो रही है, आपने बस Section 144 लगा दिया, इस टूल, इसको एक एज ए टूल यूज कर रहे हो फंडामेंटल राइट्स के खिलाफ, तो ऐसा भी नहीं किया जाना चाहिए, इस सुप्रीम कोर्ट ने बोला है। आगे की राह क्या हो सकती है? देखिए, आपात को यानी कि जो इमरजेंसी है उसको रोकने के लिए, अ, उस सिचुएशन में, इमरजेंसी में सिचुएशन को कंट्रोल करने के लिए ऑब्वियसली Section 144 एक यूजफुल टूल है। लेकिन इस यूजफुल टूल में जैसे यहाँ पर जुडिशियल रिव्यू बहुत कम किया जाता है, तो अगर जुडिशियल रिव्यू कम होता है तो यहाँ पर जो एग्जीक्यूटिव पावर है उनके पास इतनी ज्यादा पावर आती है कि वो उसका गलत ढंग से यूज करना वो स्टार्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर खतरा बना रहता है उस पावर का, यानी Section 144 का उसको दुरुपयोग करने का। तो इस चीज को यहाँ पर देखने की जरूरत है। और इसके तहत बोला गया है कि इस सेक्शन के तहत आगे बढ़ने से पहले जो मैजिस्ट्रेट है उनको जांच करनी चाहिए और मामले को मतलब कि जो वहां पर तत्कालिकता को रिकॉर्ड करना उनको चाहिए। आपात स्थितियों से निपटने के लिए जो विधायिका द्वारा पूर्ण शक्तियां प्रदान करने और संविधान के मौलिक अधिकारों के तहत नागरिकों को दी गई जो स्वतंत्रता है, इनके बीच में एक बैलेंस बनाने की बहुत ज्यादा जरूरत है कि भी आपके पास Section 144 है, आप उसका यूज कर रहे हो शांति स्थापित करने के लिए, और इधर जनता के पास फंडामेंटल राइट्स हैं, वो उनको जो संविधान ने दिए हैं उनके पास अपने राइट्स का यूज करना है वो कर सकते हैं। तो इनके बीच में आपको बैलेंस बनाने की बहुत ज्यादा जरूरत है। ऐसा नहीं है कि लोग कोई भी वहां पर ऐसी व्यवस्था नहीं है अगर लोग इकट्ठे होंगे तो जिससे शांति बिगड़ सकती है, तो जरूरी नहीं कि आप वहां पर Section 144 लगा के बैठे हो, तो ये नहीं करना चाहिए। लोगों को अधिकार है, वो अपने विचार रख सकते हैं, वो इकट्ठा हो सकते हैं, वहां पर इसका यूज किया जाना चाहिए Section 144 का, जहां ऐसी संभावना हो रही है कि यहां पर कम्युनल राइट्स हो सकते हैं, पब्लिक इंटरेस्ट जो जनता है उसको परेशानी हो सकती है, तो वहां पर इसका यूज किया जाना चाहिए। खैर, उम्मीद करता हूं कि आपको Section 144 ये समझ में आ गया होगा। फिर से बताता हूं कि टेलीग्राम पर आप लोगों को पीडीएफ के यहाँ पर मिल जाएगी, तो लिखना तो कुछ भी नहीं था, बस आराम से सुनना था। वीडियो पसंद आई तो बेशक इसको लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़्यादा ही पसंद आ गए हैं तो आप शेयर कर सकते हैं वीडियो को एज वेल एज चैनल को भी। Thank you for watching this video.